आप मैसिय अधिकांस लोगों को मूलांग के बारे में पता ही होगा अगर नहीं तो हम आपको बताते हैं यदि आपका या आपके किसी जन्ने वाले का जन्वे किसी भी मां की 5, 14 या 30 तारी को हुआ है तो आपको हमारा यह लेख पूरा पटना चाहिए तो आइए चर्शा करते हैं मूलांग पांच के बारे में मूलांग पांच का स्वामी ग्रहवद है जो ग्यान एवं बुद्धी का प्रतीक है अता मूलांग पांच वले व्यक्तियों का बुद्धिमान होना स्वभाविक है साथ ही इस मूलांग के व्यक्ति सहासी तथा करमश इसके अच्छे उधारनों में से एक हैं ये व्यक्ति नई नई योजनाओं को प्रियान वित कर लाव कमाते हैं यह व्यापार में रिस्क उठाने और सद्य अव्तत पर रहे हैं एवन व्यापार में अप्रिक्षक रत अधिक सफल रहते हैं घंश्यमदास गुरिला इसके अच स्वयम को ढाल लेते हैं इनमें दूसरों को समोहित करने का गुर्वी होता है यह दूसरों से मितबता कर लेते हैं एवन उनसे अपना काम भी निकलवा लेते हैं यह किसी विक्ति को दे कर उसका मनतव भाप लेते हैं यदि इनके सिक्षा की बात की जाए तो यह उत्तम और गुप्त विद्याओं का भी अधियन करते हैं यादि इनके आर्थिक इस्तिति की बात की जाए तो इनके बारे में कहाद गया है कि ये नई-नई खोयों से लाग कमाते हैं अताहर इनको धन की कोई कमी नहीं होती है ये अपनी बुद्धी के बल पर आसार्मी से धनार्जन क कर लेते हैं यानि कि इनकी आर्थिक इस्तिति अच्छी होती है यादि इनके संबन्नों की बात की जाए तो समाने तहां मुलांग पाच वाले वहन भाईयों और परिजनों के साथ समाने रिस्ता रखते हैं ये मित्र जल्दी बना लेते हैं और उहें बूल भी जल्दी ही ज होते हैं लेकिन मुलांग पांच वालों के प्रेम संबन्द इस्थाई नहीं रहते ऐसा भी देखा गया है कि मुलांग पांच वाले कुछ लोगों के प्रेम संबन्द धन के स्वार्थ में बनते हैं इन्हें जल्द ही एक प्रेम संबन्द पो छोड़ कर दूसरी की तरफ ख जोग धंदों में सपलता पाते हैं ये अच्छे मेनेजर वकील जज लेखा अधिकारी पबलेक रिलेश अधिकारी तिक्षावेद डॉक्टर पत्रकार या जोटशी हो सकते हैं इन्हें अर्थशास्त्र और संगीत का भी अच्छा ग्यान होता है यदि इनके स्वास्त के बात अच्छ वालों को दिमागी शक्ति अधिक प्रियोग करने के करण अधिकांस रोग लगते हैं अनेंद्रा अंगों में पीडा तनाव बदहजमी सिर्दर्द नाक वा आँखों की तक्रीनी भी हो सकती है इनके लिए मुलांग पांच वाले अपने बारे में इने तथ्यों को स्टरल बना कर जीवन का आनन्द लेंगे नमस्कार अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें